सो दोस्तों, कैसे हो आप लोग, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। और हम लोग हैं स्टेशन पे और जा रहे हैं मनाली। सो आपको इस वीडियो में पूरी फुल जर्नी मनाली का मैं दिखाने वाला हूं। और हम लोग जा रहे हैं Honeymoon trip पे। तो टिकट हमने पहले ही ले लिया था और अभी हम लोग आ गए हैं ट्रेन के अंदर और अपने सीट पे बैठ गए हैं। और यहाँ से हमारी जर्नी की शुरुआत होती है ये नज़ारा देखते हुए। सो अभी हम लोग जा रहे हैं दिल्ली और दिल्ली से हमारी वॉल्वो बस है शाम को छः बजे। तो अभी हम लोग पहुँचेंगे शाम को छः बजे, उसके बाद वहाँ से बस पकड़ेंगे। सो चलो शुरू करते हैं और मनाली की जो जर्नी है उसकी शुरुआत करते हैं। सो सबसे पहले हम लोग शाम को पहुँच गए और बस में बैठ गए। वॉल्वो बस कुछ शूट नहीं कर पाए, बट हम लोग जैसे ही बस में बैठे और ग्यारह बारह बजा तो रास्ते में एक ढाबे मिला, वहाँ पे बस रुकी थी और बहुत सारी बसें वहीं पे रुकती है और बहुत सारी ढाबा है वहाँ पे। तो हम लोगों ने खाना खाया, चपाती और पनीर की सब्ज़ी मंगाया था और ये हम लोग खाने के बाद वापस बस में बैठने के लिए जा रहे हैं। सो ये देख सकते हो बहुत सारी बस लगी हुई है जो कि मनाली की तरफ जा रही है और रास्ते में बहुत सारी ढाबा रहती है। सो यहाँ पे हम लोग रुके थे, इस ढाबे पे हमारी गाड़ी रुकी थी। हम लोगों ने यहाँ पे खाना खाया और खाने के बाद हम लोग जाके बस में बैठ गए। सो दोस्तों, जैसे ही नींद खुली सुबह में, रात को हम लोग सो गए थे तो नींद खुली सुबह में, तो इस तरह का नज़ारा दिखा हम लोगों को। सो गाइस, यहाँ पे हमारी गाड़ी पंद्रह मिनट के लिए रुकी थी नाश्ते के लिए, क्योंकि यहाँ से फिर उसके बाद कहीं नहीं रुकेगी, सीधे मनाली। सो पंद्रह मिनट के लिए रुकी थी और हम लोगों ने जो भी है नाश्ता किया थोड़ा बहुत और फिर यहाँ से हम लोग निकल गए। सो दोस्तों, जैसे ही हम लोगों ने नाश्ता वास्ता करके आगे बढ़ा तो एक छोटा सा टनल मिला जो कि बिल्कुल नया दिख रहा था, नया नया अभी अभी बना होगा। सो टनल पार करने के बाद कुल्लू का नज़ारा देखने लग देखने को मिला और ये रहा कुल्लू का नज़ारा जो कि बहुत ही ज़बरदस्त नज़ारा है। नदी है और पहाड़ है और बहुत ही नीट एंड क्लीन जो इन्वायरमेंट है यहाँ का। सो बहुत ही मज़ा आया इसको देख के। और देख सकते हो नदी बिल्कुल बीच से निकल रही है और आसपास में घर है और पूरा ग्रीनरी है। सो हम लोग पहुंच गए अपने होटल में। होटल में पहुंचने के बाद ये जो नज़ारा है हमारे बालकनी से है और यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत नज़ारा दिख रहा है और चारों तरफ से ग्रीनरी है, आसपास में होटल है, पहाड़ है और बहुत ही बेहतरीन जगह है। काफ़ी मज़ा आया क्योंकि होटल का जो हमारा बालकनी था बहुत ही ज़बरदस्त जगह पे था। सो मज़ा आ गया।
सो दोस्तों हम लोग नौ साढ़े नौ बजे तक पहुंच गए हम लोग होटल में और वहाँ पे हम लोगों को एक घंटा कम से कम वेट करना पड़ा क्योंकि चेक इन करने के लिए ग्यारह बजे का टाइमिंग था। तो ग्यारह बजे हमारा चेक इन हुआ और हमारा ड्राइवर का उसी वक्त फ़ोन भी आया कि आप लोग रेडी हो जाओ और दो तीन बजे तक, फिर क्योंकि हम लोगों को जाना है मॉल रोड। सो हम लोग रेडी वेडी हो गए और रेडी होने के बाद, फ्रेश होने के बाद फिर हम लोग गाड़ी में बैठ गए और अभी हमारा जो ड्राइवर है लेके जा रहा है हमें manali का जो सबसे फेमस मार्केट है, फेमस रोड जिसको बोलते हैं मॉल रोड। सो हम लोग मॉल रोड पे रुके और ड्राइवर ने बोला कि आप लोग यहाँ पे घूम लो। तो हम लोग वहाँ से उतर के सबसे पहले जो घूमने के लिए जगह है वहाँ पे गए, जो कि वन विहार के नाम से बहुत फेमस है, वन विहार। सो ये रहा उसका मेन गेट और यहाँ पे आपको जाने के लिए एंट्री फीस लगेगी जिसका प्राइस है पचास रुपये। सो हम लोगों ने यहाँ पे चलाने का प्लानिंग किया और सबसे पहले हम लोगों ने टिकट लिया और टिकट लेने के बाद फिर हम लोग गए अंदर। सो टिकट का दाम पचास रुपये का था पर हेड। सो अंदर गए हम लोग और अंदर जाने के बाद इस तरह का खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलेगा आपको, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त था। और वहाँ पे बहुत सारे लोग, बहुत भीड़ है, एक पार्क टाइप का है और लंबी लंबी जो पेड़ पौधे वो है वहाँ पे। सो काफ़ी मज़ा आया यहाँ पे और बहुत ही अच्छा जगह था ये। और हम लोगों ने काफ़ी घूमा, आधा एक घंटा एक घंटा तक कम से कम घूमा उसके अंदर अंदर गए, उसके बाद फ़ोटो वोटो क्लिक किया, उसके बाद हम लोग आ गए बाहर। बाहर आने के बाद फिर हम लोग जो मॉल रोड है थोड़ा सा और आगे गए और आगे जाने के बाद और नाजनी को लगा कुछ शॉपिंग करना चाहिए, तो देख सकते हो यहाँ पे बोली कि चलो चलते हैं कुछ देखते हैं। तो जैसे देख सकते हो कि देख रही है कुछ तो लेने के लेने के लिए प्लानिंग कर रही है, बट पता नहीं याद नहीं आ रहा हमको कि लिया कि नहीं लिया यहाँ से। शायद हम लोगों ने कुछ नहीं लिया, शायद पसंद नहीं आया। सो आगे बढ़ गए हम लोग और आगे जाने के बाद यहाँ पे एक तिब्बतियन मार्केट है जो कि तिब्बत मार्केट बोल सकते हैं। तो ये मार्केट में बहुत सारे कपड़े मिलेंगे, ऊनी कपड़े जो कि गर्म कपड़े हैं। और यहाँ पे हम लोग और आगे गए तो नाजनी बोली कि और भी आगे कुछ देखते हैं शॉपिंग वॉपिंग का। तो हम लोग ऐसे जस्ट घूम रहे थे और एक दुकान में गए हम लोग, वहाँ से शायद कुछ तो शॉपिंग किया, अभी याद नहीं है क्या शॉपिंग किया हम लोगों ने।
क्या लेना है?
सो दोस्तों अभी हम लोग आ गए हैं manali का जो सबसे फेमस मार्केट है, जो कि यहाँ पे हर कोई जाता ही जाता है और जो कि हम लोग भी आए हैं मॉल रोड, और ये काफ़ी फेमस एरिया है। सो manali का मॉल रोड है और देख सकते हो इस तरह का नज़ारा है।
सो दोस्तों अब हम लोग थोड़ा सा और आगे आ गए और आगे आने के बाद इस तरह का नज़ारा दिख रहा था जो कि मॉल रोड का मेन मार्केट है। और ये मॉल रोड का सबसे मेन मार्केट है, चौक है यहाँ पे और काफ़ी यहाँ पे भीड़ रहती है। आपको इस तरह से दिख रहा है रोड पे बहुत सारी पब्लिक और मार्केट, लेकिन जब आप और आगे जाओगे और अंदर जाओगे तो बहुत सारी गली है और गली के अंदर भी मार्केट है। छोटी छोटी पतली पतली गली है और गली के अंदर बहुत अंदर तक मार्केट रहता है। और फिर हम लोग एक शॉप में घुसे, यहाँ पे बहुत सारा सामान बिक रहा था। तो यहाँ पे कुछ देख रहे हैं हम लोग, शायद कुछ पसंद आ जाए। I think मुझे नहीं, नाजनी को लेना था। जो कि मैं यहाँ पे ऑब्जर्व किया manali का जो मॉल रोड है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो बिकने वाली चीज़ थी वो है लेडीज़ का सामान। लेडीज़ का सामान आपको हर जगह मिल जाएगा, हर एक दुकान छोड़ के लेडीज़ का सामान है। जेंट्स का सामान बहुत ही कम देखने को मिलेगा आपको, लेडीज़ का सामान ज़्यादा है। सो, दोस्तों जो मॉल रोड है और मॉल रोड के लेफ़्ट साइड में आप जब अंदर आओगे तो वहाँ पे दिखेगा आपको मॉन्स्ट्री। सो हम लोग जा रहे हैं मॉन्स्ट्री की तरफ और वहाँ पे थोड़ा सा घूमेंगे और उसके बाद फिर वापस आएंगे। सो ये है रास्ता मॉन्स्ट्री की तरफ जाने का और अभी हम लोग जा रहे हैं मॉन्स्ट्री की तरफ। सो दोस्तों हम लोग पहुंच गए हैं मॉन्स्ट्री के मेन गेट पे। ये है मॉन्स्ट्री का मेन गेट और यहाँ से होती है एंट्री। सो अभी हम लोग जा रहे हैं अंदर और इस गेट से अंदर जाओगे आप देख सकते हो लिखा हुआ मॉन्स्ट्री, पर समझ में नहीं आएगा क्या लिखा है क्योंकि दूसरे लैंग्वेज में लिखा है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अंदर और अंदर में देखते हैं क्या है और कैसा है। सो चलो चलते हैं अंदर, देखते हैं अंदर में क्या है।
अंदर तो जाना नहीं है।
सो, दोस्तों मॉल रोड घूमने के बाद उसके बाद आता है फ़ोन ड्राइवर का और ड्राइवर बोला कि अभी हदिम्बा टेम्पल जाना है, क्लब हाउस जाना है, तो जल्दी करो। सो हम लोग अभी आ गए हैं हदिम्बा टेम्पल के पास और यहाँ से सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाना है।
और सीढ़ी चढ़ के काफ़ी ऊपर है, वहाँ से हम लोग जाएंगे। सो ये रहा याक है, यहाँ पे घूमने के लिए याक पे बैठ सकते हो, फोटो फ़ोटो क्लिक कर सकते हो, बट हम लोगों ने कोई याक पे नहीं बैठा। हम लोग सीधे सीढ़ी से हडिम्बा टेम्पल की तरफ ऊपर चले गए। सो काफ़ी लंबा सीढ़ी है और हम लोग गए ऊपर यहाँ से सीधे चल के। सो दोस्तों जब आप ऊपर जाओगे तो सीढ़ी पे चल चल के थक जाओगे, तो जाने से पहले पानी का बोतल ज़रूर रखना, क्योंकि बीच बीच में आपको प्यास लगेगी। तो हम लोग पहुंच गए ऊपर और पहुंचने के बाद जो है हडिम्बा टेम्पल का नज़ारा है इस तरह का है। और यहाँ पे लंबी लाइन लगी हुई थी अंदर जाने का, और देख सकते हो कितनी लंबी लाइन है और बहुत सारे लोग लाइन में खड़े हुए हैं। सो हम लोग इस साइड आए थोड़ा सा और नीचे की तरफ, तो यहाँ से जो नज़ारा है हडिम्बा टेम्पल का इस तरह का है और काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है और काफ़ी अच्छा जगह है। और ये हिमाचल का ट्रेडिशनल ड्रेस है, तो आप भी यहाँ पे आओगे तो आपको ड्रेस मिलेगा और इस तरह से आप फ़ोटो भी क्लिक करवा सकते हो। उसके बाद दोस्तों हम लोग आ गए क्लब हाउस, और ये है हडिम्बा टेम्पल से नीचे जब आओगे तो आपको मिलेगा क्लब हाउस। तो ड्राइवर लेके आ गए हम लोगों को क्लब हाउस और हम लोग आ गए यहाँ पे। और यहाँ पे नदी है और काफ़ी खूबसूरत जगह है। यहाँ पे आपको एक्टिविटी करने को भी मिल जाएगा, जैसे कि जिप लाइन है और भी बहुत सारी एक्टिविटी रहती है। तो हम लोगों ने कोई एक्टिविटी नहीं किया, जस्ट हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लोर किए जगह को और थोड़ा बहुत फ़ोटो क्लिक किए। और यहाँ का जो नज़ारा है काफ़ी अच्छा है, देख सकते हो नदी जो है, नदी की पानी, और यहाँ पे पेड़ पौधे हैं, बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, चिल कर रहे हैं, और ऊपर में पहाड़ है और काफ़ी अच्छा खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का।
अभी हम लोग हैं मनाली के क्लब हाउस और बहुत ही खूबसूरत जगह है यहाँ पर, आप देख सकते हो पीछे पूरा पानी है।
सो दोस्तों क्लब हाउस घूमते घूमते शाम हो गई और शाम होने के बाद हम लोग जा रहे हैं वापस अपने कार के तरफ और हमारा ड्राइवर वेट कर रहा है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं कार की तरफ और यहाँ से हम लोग सीधे जाएंगे होटल। तो देख सकते हो जैसे जैसे शाम हो रही है, जितने भी होटल है यहाँ के मार्केट है उनकी लाइट जल रही है और ये जगह और भी खूबसूरत हो जाता है शाम को। तो हम लोग गाड़ी में बैठ गए और जा रहे हैं सीधे होटल और काफ़ी मज़ा आया, आज का दिन काफ़ी अच्छा रहा। और ये रहा हमारा होटल जिसके अंदर हम लोगों का रूम है। सो दोस्तों काफ़ी मज़ा आया, आज पहला दिन था और बहुत मज़ा आया घूम के। और दोस्तों ये है रात का नज़ारा जो कि हमारे बालकनी से दिखता है इस तरह का, जो कि बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा है, मज़ा आ गया देख के।
सो दोस्तों आज है दूसरा दिन और आज हम लोग जा रहे हैं कुल्लू और कुल्लू नागर। तो ड्राइवर हमको सुबह ही फ़ोन किया था कि नौ बजे रेडी हो जाओ और हम लोग रेडी हो गए थे। तो अभी जा रहे हैं हम लोग कुल्लू। वहाँ पे बहुत सारी एक्टिविटी होती है, पैराग्लाइडिंग हो गया, राफ्टिंग हो गया, ये ये सारी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो हम लोग गए और सीधे मेमोरियल हाउस आए। यहाँ पे कुल्लू नागर में ऊपर की तरफ एक मेमोरियल हाउस है, यहाँ पे आ गए और यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत नज़ारा है, ऊपर से देख सकते हो आप। और हम लोगों ने यहाँ पे काफ़ी घूमा और व्यू काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे देख सकते हो जो नाजनी है वो काफ़ी डीपली जाकर स्टडी कर रही है, ऐसा लग रहा है आज ही पढ़ जाएगी सब कुछ, इतिहास के बारे में जानने की कोशिश कर रही है और काफ़ी बिजी लग रही है, तो हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे। सो दोस्तों मेमोरियल हाउस घूमने के बाद हम लोग आ गए रिसोर्ट। एक बहुत बड़ा रिसोर्ट है जो कि घूमने का जगह है। यहाँ पे कुछ बिकता नहीं है, कुछ मिलता नहीं है, बस एक रिसोर्ट है जो कि बहुत पुराना है। और उसके बाद हम लोग आ गए होटल में। होटल में आने के बाद आज हमारा हनीमून किट का दिन था, तो वो लोग पहले से ये डेकोरेट करके रखे थे होटल वाले, और केक भी था साथ में जिसमें लिखा था हैप्पी हनीमून। और उसके बाद खाना भी था जो कि कैंडल लाइट डिनर था। तो हम लोगों ने खाना खाया, काफ़ी भूख भी लग गई थी, हम लोग रास्ते में कुछ खाया नहीं था, तो आने के बाद खाना खाया और कैंडल लाइट डिनर बोल सकते हैं इसको, कैंडल लाइट डिनर था। सो दोस्तों आज का दिन काफ़ी अच्छा रहा और आज था मनाली में हमारा दूसरा दिन और काफ़ी मज़ा आया। सो दोस्तों आज है तीसरा दिन और आज हम लोगों को जाना है रोहतांग पास, जहाँ पे बर्फ़ देखने को मिलेगा। सो रास्ते में मिला जिप लाइन और हम लोगों ने जिप लाइन किया और जिप लाइन करके फिर हम लोग निकल गए ऊपर की तरफ। तो ऊपर जा रहे हैं हम लोग अभी। रोहतांग पास काफ़ी ऊपर है और कम से कम ढाई तीन घंटा लगेगा ऊपर जाने के लिए। और अभी हम लोग आधा रास्ता ही पहुँचे हुए हैं। आप देख सकते हो नज़ारा, बर्फ़ दिख रहा है और बर्फ़ का पहाड़ और इतनी इतनी लंबी लंबी और इतनी बड़ी बड़ी पहाड़ दिख रही है। और धीरे धीरे हम लोगों को थोड़ा बहुत ठंड का एहसास भी हो रहा था, क्योंकि जबकि जून का महीना है फिर भी ठंड लगने लगा था ऊपर चढ़ते चढ़ते। और हम लोगों ने जबकि कपड़ा ले लिया था रेंट पे, जो कि बर्फ़ वाला जो कपड़ा है अलग से मिलता है, तो वो रेंट पे मिलता है, तो हम लोग ऑलरेडी ले चुके हैं। और अभी हम लोग जा रहे हैं ऊपर की तरफ, तो बीच बीच में जाम भी मिल। सो दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं ऊपर और देख सकते हो कितना खूबसूरत नज़ारा है। और यह है रोहतांग पास, जो कि जून के महीने का नज़ारा है।
सो, दोस्तों यहाँ पे पहुँच के काफ़ी मज़ा आया और काफ़ी अच्छा रहा आज का दिन भी, तीसरा दिन भी, और कल हम लोगों को निकलना है वापस। सो, मज़ा आया और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मनाली के अंदर। और अभी वक्त आ गया वापस जाने का।
कुछ बोलना है? खाली भाई हैं? अरे इधर कुछ बोल ही नहीं पा रही है, इतना थक गई है। चलो गाइस बाय।